नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का। तो दोस्तों चलिए आज एक और लेटर हम लोग प्रैक्टिस करते हैं। इससे पहले हम लोग लगभग 40 लेटर प्रैक्टिस कर चुके हैं। उसके अलावा कई सारे निबंध के टॉपिक भी हम लोग कर चुके हैं। तो जो लोग कन्फ्यूजन में हैं कि लेटर करें या पैराग्राफ करें यानी ऐसे करें, तो उनके लिए मैं बता दूं कि सबसे इजी जो है वो लेटर ही है। ऐसे में आपको क्या करना पड़ेगा, डेटा और फैक्ट याद रखना पड़ेगा, उस टॉपिक के बारे में आपको प्रॉपर जानकारी होनी चाहिए। लेकिन लेटर में फॉर्मेट थोड़ा सा याद रखना है और कुछ बॉडी पार्ट अपने से बनाकर लिख देना है, फिर भी आप आसानी से 30-35 तो पा ही सकते हैं। ठीक है, तो चलिए देखते हैं आज का टॉपिक क्या है। देखिए ये भेजा गया था Telegram Channel में भी और ग्रुप में भी। तो अगर आप नए हैं, जुड़ना चाहते हैं ग्रुप से, तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप ग्रुप से जुड़ जाइए। तो चलिए हम लोग क्वेश्चन पे आते हैं। देखिए क्वेश्चन है कि आप रामवीर हैं, आप वर्तमान में उत्तम नगर दिल्ली में रह रहे हैं। अपने छोटे भाई को जो देहरादून के एक छात्रावास में रहता है, एक पत्र लिखे जिसमें आपने उसे फिट और स्वस्थ स्वस्थ शरीर के महत्व के बारे में बताया हो। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे छात्रावास का मतलब क्या होता है, हॉस्टल होता है। ओके, ध्यान रखें। चलिए एक बार इंग्लिश देख लेते हैं, इंग्लिश से भी समझ में आ जाएगा। You are Ramveer, you are currently residing in Uttam Nagar Delhi. Write a letter to your younger brother who lives in a hostel in Dehradun in which you have told him about the importance of a fit and healthy body. तो यहाँ पे विच किसके लिए यूज किया गया है, लेटर के लिए। ठीक है, आपने जो लेटर लिखा है उसके लिए यूज किया गया है। तो एक लेटर लिखना है आपके भाई को जो हॉस्टल में रहता है। तो चलिए अब यहाँ पे आपके पास यहाँ पे देखिए दो जानकारियाँ दी हुई है। एक तो कि आपके पास यहाँ पे है उत्तम नगर दिल्ली, ये एक एड्रेस दिया हुआ है, और एक थोड़ा सा जानकारी यहाँ पे दिया हुआ कि देहरादून। अब आप लोग बताइए यहाँ पे क्या हो सकता है सही एड्रेस। तो जो लोग लगातार प्रैक्टिस में हैं, जिनको कि अब जो है किसी तरह का कन्फ्यूजन नहीं रहा, तो वो लोग इसका आंसर ज़रूर दे देंगे, यानी कि उनको पता ही होगा कि इसका सही आंसर क्या होना चाहिए। तो उत्तम नगर, क्योंकि हम लोग जहाँ से लिख रहे हैं वहीं से, यानी कि वही एड्रेस यहाँ पर देना है। रिसीवर का एड्रेस हम लोग यहाँ पे नहीं देते हैं, अपना एड्रेस देते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे दे दिए उत्तम नगर दिल्ली। उसके बाद फिर आपको डेट देना है 8 मई 2022। ये डेट तो आपको रट लेना है, एग्ज़ाम में डेट दे या ना दे, मान लेते हैं अगर देगा, ठीक है, जैसे कि 8 मई ना देकर एग्ज़ाम में आपको क्या दे दिया, चलिए एक बार समझते हैं। जैसे कि दे दिया 10 अप्रैल ठीक है, 10 अप्रैल और इसके बाद 2025, ये इस तरीके से आपको एक डेट दे दिया। तो आप क्या करेंगे, आपको वही लिखना है जो उसने दिया है, पेपर में जो दिया है आपको वही लिखना है, यानी पूरा ये वाला आपको यहाँ पे बैठाना पड़ेगा, ठीक है, इस जगह पर। लेकिन अगर नहीं देता है डेट तो फिर क्या करेंगे, तब फिर आपको यहाँ पर अपने मन से 8 मई 2022 यानी कि जिस दिन आप परीक्षा दे रहे हैं उसका डेट आपको यहाँ पर बैठाना है। आशा करता हूँ ये बात आपको समझ में आ गई होगी। अब इसमें किसी तरह का कोई कन्फ्यूजन नहीं होगा। कई सारे लोग इसको लेकर भी सवाल कर रहे हैं कि डेट क्या रखेंगे और इसको कैसे लिखेंगे, ठीक है। तो लिखने का तरीका मैंने आपको दो चार बार बताया है। आप ऐसे भी लिख सकते हैं, दिनांक लिखकर भी लिख सकते हैं, ठीक है। आप चाहे तो दिनांक लिख दें और उसके बाद आप उसको कोई भी फॉर्मेट में इसे दिनांक देने के बाद आप चाहे तो यहाँ पर जीरो आठ, जब दिनांक लिखेंगे तो आप लोग ऐसा ही लिखें तो ज़्यादा बढ़िया है। जीरो आठ पॉइंट देने के बाद यहाँ पे चाहे तो 2022 आप इस तरीके से लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये एक दिनांक का फॉर्मेट हो जाएगा, और नहीं तो दूसरा क्या है, दूसरा ये वाला मेथड है, ठीक है। तो आपको जो लगे अच्छा आप वैसे लिख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ेंगे तो देखिए, प्रिय छोटे भाई, सप्रेम आशीर्वाद, मुझे उम्मीद है कि तुम सकुशल होगे। हाल ही में मैंने तुम्हारे एक मित्र से सुना कि तुम अपने छात्रावास में बीमार पड़ गए थे। उसने मुझसे शिकायत की कि तुम देर रात तक जागते हो तथा अपने भोजन को अनुचित तरीके से लेते हो। हमेशा याद रखोगे, स्वास्थ्य ही धन है। तो चलिए यहाँ पे कुछ बातों को पहले थोड़ी बहुत जो बातें हैं वो समझ लेते हैं। जैसे कि छात्रावास का मतलब तो आप भी समझ गए होंगे, हॉस्टल यानी कि वो, वो जगह जहाँ पर बच्चों को एक कहते हैं गुरुकुल की तरह रखा जाता है। यानी पहले गुरुकुल में जो बच्चे जाते थे वो घर नहीं आते थे, तो उसी तरह छात्रावास भी है। कभी कभार छुट्टी होने पर उनको एक दो दिन के लिए घर भेजा जाता है, बाकी टाइम वो वहीं पर रहते हैं, ठीक है। अब आते हैं दूसरी बातें। देखिए जैसे यहाँ लिखा है कि देर रात तक जागते हो और अपना भोजन अनुचित तरीके से लेते हो। इसका मतलब क्या हुआ, अनुचित तरीका लेने का मतलब है कि कुछ लोग होते हैं कि जैसे पढ़ाई करने के इतने दीवाने होते हैं पढ़ने के कि वो खाना को बहुत जल्दी जल्दी लेते हैं, ठीक है। पाँच मिनट के अंदर सोचते हैं कि मैं खा लूँ और बाकी टाइम पढ़ाई करूँ। तो अगर वैसा कर रहे हैं आप पढ़ाई तो वो भी गलत है, इसीलिए यहाँ पे लिखा गया है अनुचित तरीका। समझ में आया होगा ये अनुचित तरीका यानी कि हड़बड़ी में खाना या फिर कुछ अलग तरीके से सोकर खाना, खड़े होकर खाना, इस तरीके से जो तरीके होते हैं खाने के उसको अनुचित तरीका कहा जाता है, ठीक है। चलिए आगे अगर हम लोग आएँ तो देखिए स्वास्थ्य ही धन है, ये तो बिल्कुल सही बात है, स्वास्थ्य ही धन है। अगर शरीर ही अच्छा नहीं होगा तो फिर धन का क्या फ़ायदा। ओके, तो चलिए, यद्यपि तुम पढ़ाई में अच्छे हो और अपनी परीक्षा में अच्छे अंक लाने के लिए कड़ी मेहनत करते हो, मगर तुम अपने स्वास्थ्य की उपेक्षा करते रहोगे तो तुम्हारी सारी मेहनत बेकार चली जाएगी। चलिए देखिए यहाँ पे यद्यपि यहाँ पे ऐसे लिखा है, ये कंप्यूटर टाइप में इस तरीके से लिख देता है, लेकिन इसको अगर आप लोग लिखना चाहेंगे तो ऐसे लिखेंगे, ठीक है, य ध उसके बाद पी, ठीक है, यद्यपि ये होता है सही। यहाँ पे हलंत आप यूज कर सकते हैं, लेकिन जब कंप्यूटर में टाइप किया जाता है तो वो इसी तरीके से ले लेता है। तो ये थोड़ा सा कंप्यूटरी जो भाषा होती है उसमें ये जचता नहीं है, ये यहाँ पे एडजस्ट नहीं हो पाता, इसलिए आप लोग इसको ध्यान रखें अपने लिखते समय। और उसके बाद देखिए, इसके बाद यहाँ पे कुछ बातें कही गई हैं कि स्वास्थ्य की उपेक्षा। देखिए यहाँ पे दो शब्दों को ध्यान रखना होगा, एक होता है अपेक्षा और एक यहाँ पे लिखा हुआ है उपेक्षा, ठीक है। तो अपेक्षा का मतलब क्या होता है और उपेक्षा का मतलब क्या होता है, आपको दोनों का मतलब जरूर याद रखना चाहिए, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगी। देखिए उपेक्षा मतलब होता है कि किसी को नज़रअंदाज करना, ठीक है, नज़रअंदाज यानी कि इग्नोर करना, ये उपेक्षा का मतलब है। और ये जो अपेक्षा है इसका मतलब क्या होता है, आशा, ठीक है, ध्यान रखिएगा, आशा यानी कि होप, ठीक है। तो आशा कहते हैं अपेक्षा को, मुझे आपसे यही अपेक्षा थी, ठीक है। और उपेक्षा का मतलब क्या होता है, तिरस्कार करना, नज़रअंदाज करना, इग्नोर करना, वो होता है उपेक्षा, ठीक है। तो आशा करता हूँ आपका ये डाउट भी क्लियर हुआ होगा। तो कुछ ऐसे शब्द होते हैं जिनमें थोड़ी-थोड़ी, यानी कि डिफरेंस होता है। देखिए यहाँ पे उ है, एक जगह यू उ है और एक में अ है, बस इतना ही अंतर है, बाकी तो सब सेम है। इसी के कारण इसका मतलब बदल जाता है। चलिए अब आते हैं आगे। तो स्वस्थ शरीर रहेगा तो अब देखिए इसके बाद क्या लिखा है, स्वस्थ शरीर में ही स्वस्थ मन रहता है। माँ और पिता हमेशा तुम्हारी भलाई के लिए चिंतित रहते हैं। यदि तुम खुद की देखभाल नहीं करते हो तो तुमको घर वापस बुला सकते हैं। तो यहाँ पे बात बिल्कुल सटीक यहाँ पे लिखा गया है कि स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मन रहता है। अगर आपका शरीर स्वस्थ नहीं है तो फिर ना तो आपका मस्ती में मन लगेगा, ना पढ़ाई में मन लगेगा और ना ही किसी और काम में, ठीक है। तो इसीलिए शरीर का स्वस्थ होना बहुत ज़रूरी होता है। चलिए अब इतना लिखने के बाद फिर आगे क्या करेंगे, एक पैराग्राफ चेंज करने के बाद फिर से लिखेंगे, यदि तुम ठीक है, यदि तुम अपने करियर में आगे बढ़ना चाहते हो और अपने सपनों को जीना चाहते हो तो अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना सीखो। तुम्हारे जल्दी स्वस्थ होने की कामना करता हूँ। पुनः ढेर सारा प्यार, तुम्हारा अग्रज रामवीर। ओके, तो यहाँ पे रामवीर नाम दिया था, इसीलिए आपको भी रामवीर मानकर ही लिखना पड़ेगा। ठीक है, अगर किसी लड़की का नाम देता है तो आपको लड़की बनकर लिखना पड़ेगा इस लेटर को। ठीक है, तो चलिए दोस्तों मिलेंगे अगले वीडियो में, जो इसी तरह का हेल्पफुल वीडियो होगा। तो आप लोग चैनल से बने रहें और किसी तरह का परेशानी हो तो आप लोग कमेंट ज़रूर करें। Thank you for watching the video.